जय श्री कृष्णा। आज गुरुवार के दिन आइए सुनते हैं भगवान vishnu और माँ लक्ष्मी की यह कथा। कहते हैं कि जिस भी घर में भगवान vishnu और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है, वहाँ सुख शांति का वास होता है। दाम्पत्य जीवन भी सुखमय होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक बार ऐसा भी हुआ कि श्री हरि को भी माता लक्ष्मी की वजह से रोना पड़ा। आइए जानते हैं भगवान vishnu की पूरी कहानी। पौराणिक कथाओं में जिक्र मिलता है कि एक बार श्री हरि धरती पर भ्रमण के लिए जा रहे थे, तभी देवी लक्ष्मी ने उनके साथ चलने की अनुमति मांगी। कई बार कहने पर भगवान vishnu ने कहा कि वह साथ चल सकती हैं, लेकिन उन्हें एक शर्त माननी होगी। उन्होंने कहा कि धरती पर कैसी भी स्थिति आए, लेकिन उन्हें उत्तर दिशा की ओर नहीं देखना है। देवी लक्ष्मी भी भगवान की शर्त मान ली और साथ चल दी। कथा मिलती है कि जब श्री vishnu और माता लक्ष्मी पर भ्रमण कर रहे थे, तभी देवी की नज़र उत्तर दिशा की ओर पड़ी। उस ओर इतनी हरियाली थी कि वह खुद को रोक न सकी और सामने दिख रहे बगीचे में चली गई। इसके बाद उन्होंने उस बाग से एक पुष्प तोड़ लिया और भगवान vishnu के पास वापस आई। उन्हें देखते ही श्री हरि रो पड़े। तभी माता लक्ष्मी को उनकी शर्त याद आई। तब भगवान vishnu ने कहा कि बिना किसी से पूछे उसकी किसी भी वस्तु को छूना अपराध है। देवी लक्ष्मी को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने भगवान से क्षमा मांगी। लेकिन श्री हरि ने कहा कि इस गलती की माफी उस बगीचे का माली ही दे सकता है। उन्होंने कहा कि अब उन्हें उस माली के घर में दासी बनकर रहना होगा। देवी लक्ष्मी ने उसी क्षण गरीब औरत का रूप धारण किया और सीधे उस माली के घर पहुंच गई। माली ने उनसे कभी खेत में काम करवाया, कभी बगीचे में, तो कभी घर में। लेकिन एक दिन उसे पता चला कि वह दासी कोई और नहीं, माता लक्ष्मी है, तो वह रो पड़ा। कथा के अनुसार माली ने माँ लक्ष्मी से क्षमा याचना की और कहा कि जो कुछ उसने उनसे करवाया वह सब अज्ञानतावश था, इसके लिए वह उसे माफ कर दें। माँ लक्ष्मी ने मुस्कुराते हुए कहा कि जो भी वह नियति थी, इसके बाद कोई दोष नहीं है, लेकिन जिस तरह उसने माँ को अपने परिवार का सदस्य समझा, उसके लिए वह उसे आजीवन सुख समृद्धि का वरदान देती हैं। देवी लक्ष्मी ने कहा कि माली और उसके परिवार के सदस्यों को जीवन में किसी भी तरह का कष्ट नहीं भोगना पड़ेगा। इतना कहकर देवी अंतर्ध्यान होकर vishnu लोक को गई। एक और कथा के अनुसार एक बार भगवान vishnu ने लक्ष्मी जी को भूलोक में अश्वयोनि में जन्म लेने का श्राप दे दिया। जैसा कि सब जानते हैं कि भगवान vishnu की हर लीला के पीछे कोई न कोई कारण जरूर होता है और इसी तरह इसके पीछे भी उनकी कोई लीला ही थी। लक्ष्मी जी को इस बात का बहुत बुरा लगा और उनकी प्रार्थना सुनने के बाद भगवान vishnu ने कहा, देवी, यद्यपि मेरा वचन अन्यथा तो हो नहीं सकता, तथापि कुछ काल तक आप अश्वयोनि में रहोगी और उसके बाद मेरे समान ही तुम्हारे एक पुत्र उत्पन्न होंगे। उसके बाद ही इस श्राप से आपकी मुक्ति होगी और फिर आप वापिस मेरे पास बैकुंठ आ जाएंगी। एक दिन भगवान के श्राप से लक्ष्मी जी ने भूलोक में आकर अश्वयोनि में जन्म लिया और कुछ समय बीत जाने के बाद उन्होंने कालंदी व तमसा के संगम पर भगवान शंकर की आराधना करनी शुरू कर दी। वे भगवान सदाशिव त्रिलोचन का सच्चे मन से एक हजार वर्षों तक ध्यान करती रही। उनकी तपस्या से महादेव जी बहुत प्रसन्न हुए और लक्ष्मी के सामने वृषभ पर आरूढ़ हो पार्वती के साथ दर्शन देकर कहने लगे, देवी आप तो जगत की माता हैं और भगवान vishnu की परम प्रिय हैं। आप भक्ति मुक्ति देने वाले संपूर्ण चराचर जगत के स्वामी vishnu भगवान की आराधना छोड़कर मेरे भजन क्यों कर रही हैं? वेदों का कथन है कि स्त्रियों को सर्वदा अपने पति की ही उपासना करनी चाहिए और उनके लिए पति के अतिरिक्त और कोई देवता ही नहीं होता। पति कैसा भी हो वह स्त्री का आराध्य देव होता है। भगवान नारायण तो पुरुषोत्तम है। ऐसे देवेश्वर पति की उपासना छोड़कर आप मेरी उपासना क्यों कर रही हैं? ये सब सुनने के बाद लक्ष्मी जी ने कहा, हे प्रभु, मेरे पति देव ने मुझे अश्वयोनि में जन्म लेने का श्राप दे दिया है और इस श्राप का अंत मेरे पुत्र होने पर ही होगा। आपकी उपासना मैंने इसलिए की है कि आप में और श्री हरि में जरा सा भी भेदभाव नहीं है। आप और वे एक ही हैं, केवल रूप अलग है। आपका और उनका एकत्व जानकर ही मैंने आपकी आराधना की है और यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मेरा यह दुख दूर कीजिए। भगवान शिव माता लक्ष्मी के वचनों को सुनकर बहुत प्रसन्न हुए और भगवान vishnu से इस विषय के बारे में प्रार्थना करने का वचन दिया और श्री हरि को प्राप्त करने व एक महान पराक्रमशाली पुत्र प्राप्त करने का वर भी उन्हें प्रदान किया। भगवान शिव का संदेश और देवी लक्ष्मी की स्थिति जानकर भगवान vishnu अश्व का रूप धारण कर लक्ष्मी जी के पास गए और कुछ समय अश्व व अश्वी के रूप में समय बिताने के बाद देवी लक्ष्मी को एक वीर नाम का पुत्र की प्राप्ति हुई। उसी से हैहय वंश की उत्पत्ति हुई। बाद में लक्ष्मी जी को उस श्राप से मुक्ति मिली और अंत में वे दोनों वैकुंठ लोक को चले गए।